Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. बेटा आज हम लोग एक्सरसाइज 1.1 का सॉल्यूशन करने वाले हैं और ये rational number का पहला वाला एक्सरसाइज है और इसके लिए मैंने बहुत सारे लेक्चर्स बताया हुआ है। इस एक्सरसाइज को बनाने में कुछ कॉन्सेप्ट्स के हमें नीड पड़ती है और उसके लिए मैंने जो लेक्चर रिकॉर्ड किया हुआ है, अगर तुमने नहीं देखा है तो पहले उसको देख लो और तुम्हें अगर कॉन्सेप्ट्स आती हैं तो कोई बात नहीं, देखने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम यहाँ पे डायरेक्ट आकर कर करके मेरे सॉल्यूशन को एनालिसिस कर सकते हो। अच्छा देखो, ये सॉल्यूशन देखने से पहले पता है तुम्हें इस एक्सरसाइज को खुद से करना चाहिए था और करने के बाद फिर हमारे से मैच करना चाहिए था एंड देखना चाहिए था कि मैंने जो किया और सर जो कर रहे हैं क्या वो दोनों एक ही तरह से है या फिर बिल्कुल डिफरेंट है या थोड़ा बहुत डिफरेंट है। देन आपको उसी हिसाब से अपने नॉलेज को इम्प्रूव करना चाहिए। चलो हम देखते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व कर करके। ये जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है बेटा, इस फर्स्ट वाले क्वेश्चन को हम सबसे पहले क्या करते हैं, सॉल्यूशन करते हैं। तो इसके सॉल्यूशन करने के लिए हमको इसको लिखना पड़ेगा। तो चलो हम लिख लेते हैं माइनस टू बाई थ्री और इंटू में थ्री बाई फाइव और प्लस फाइव बाई टू और माइनस थ्री बाई फाइव और into one by six. Exactly यही क्वेश्चन है जो आपके यहाँ पे दिया हुआ है। अच्छा, यहाँ पे बोल रहा है यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज, हमें प्रॉपर्टीज का यूज करके इसको सॉल्व करना है। विदाउट प्रॉपर्टी यूज किए हुए भी हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, बट प्रॉपर्टी का यूज करना है। पता है बहुत सारे स्टूडेंट्स विदाउट प्रॉपर्टी का यूज किए हुए ही इसको सॉल्व कर देते हैं। क्या कहते हैं, ये दोनों मल्टीप्लीकेशन है, ये दोनों मल्टीप्लीकेशन है, तो वो इस थ्री को थ्री से कैंसिल कर देंगे, क्या बचेगा बेटा, तो माइनस टू बाई फाइव बचेगा। यहाँ पे क्या है, प्लस फाइव बाई टू लिख देंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, वो थ्री टू ज़ा सिक्स है, इट मीन्स के माइनस वन बाई टू बचेगा। एग्जैक्टली माइनस वन बाई टू नहीं बेटा, माइनस वन बाई यहाँ पे माइनस हो गया, फाइव टू ज़ा टेन बचेगा। अब वो क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे, टेन हो जाएगा एंड then फाइव टू ज़ा तो माइनस फोर हो जाएगा और प्लस टू फाइव ज़ा तो ट्वेंटी फाइव होगा, माइनस टेन वन ज़ा तो यहाँ पे वन हो जाएगा। तो वो अब क्या करने वाले हैं यहाँ पे कि ट्वेंटी फाइव और माइनस फाइव बाई टेन, ये इट मीन्स के ट्वेंटी बाई टेन और यहाँ से टेन टू ज़ा ट्वेंटी, फाइनल आंसर वो टू ला देंगे। बट ये प्रॉपर्टी का यूज करके आपने नहीं सॉल्व किया, आपको ऐसे सॉल्व नहीं करना है, आपको जो सॉल्व करना है एग्जैक्टली वो मैं आपको बता रहा हूँ। चलो यहाँ पे हम बैक चलते हैं, प्रॉपर्टीज का यूज करते हैं। अब प्रॉपर्टी में आपने क्या क्या प्रॉपर्टीज को पढ़ा है बेटा, तो आपने पढ़ा है commutative law, associative law, distributive law, rule of one, rule of zero, यानी कि एडिटिव इनवर्स, एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, रेसिप्रोकल, उन सारे प्रॉपर्टीज में से जो यहाँ पे फिट होगा, वैलिड होगा, उसको यूज करके हमें सॉल्व करना है। क्योंकि यहाँ पे अगर यूजिंग प्रॉपर्टीज नहीं लिखा होता ना, देन जो मैंने सॉल्व किया था वो सही था, उससे हम लोग कर सकते थे। बट अब यहाँ पे देखो तो देखो डिस्ट्रीब्यूटिविटी यहाँ पे, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिविटी और कम्यूटेटिविटी, ये दो चीजों में से सोचना है।
कॉम्यूटेटिविटी क्या होता था बेटा, हमने लास्ट लेक्चर में बताया कि ऑर्डर चेंज होता था। ए प्लस बी अगर है तो आप बी प्लस ए लिख सकते हो, ये होता था कॉम्यूटेटिविटी। और एसोसिएटिविटी क्या होता था, अगर a plus B plus C है तो हम लोग इसको लिख सकते थे ए प्लस बी और प्लस सी, यानी कि ग्रुपिंग हम पहले बाद वाले दोनों का कर सकते थे, या फिर हम ये हो गया एसो, ये कॉम्यूटेटिविटी हो गया, ये एसोसिएटिविटी हो गया। अच्छा, एक डिस्ट्रीब्यूटिविटी भी मैंने बताया हुआ था। डिस्ट्रीब्यूटिविटी भी क्या होता है कि अगर आपने ए को बी प्लस सी से कर लिया, देन ए को एक बार बी से कर लो, ए इंटू बी, आप प्लस में ए को ए को एक बार सी से कर लो तो ए इंटू सी। एग्जैक्टली इन्हीं प्रॉपर्टीज का यूज करके हमें ये पूरे के पूरे एक्सरसाइज को नहीं बल्कि ये वाली क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो हम क्या करते हैं, फटाफट से इसको इरेज कर देते हैं ताकि आपका जो बोर्ड है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए एंड आगे के जो क्वेश्चंस हैं उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। चलो बेटा, ये सारी कहानी हो गई, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे देखो, यहाँ भी थ्री बाई फाइव है और यहाँ भी थ्री बाई फाइव है और वो भी मल्टीप्लाई है और ये भी मल्टीप्लाई है। इट मीन्स कि ये थ्री बाई फाइव डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है। ये थ्री बाई फाइव एक बार माइनस टू बाई थ्री के साथ डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है, एक बार वन बाई सिक्स के साथ डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है। तो हमें क्या करना है ना, इस थ्री बाई फाइव का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको एक साथ कॉमन निकाल लेना है। तो पहले कॉमन निकालने से पहले हम इसको अरेंज करेंगे, एक साथ लेकर करके हम लोग चले आएंगे। तो एक साथ लेकर करके आने का क्या तरीका है, तो आपने कम्यूटेटिविटी पढ़ा हुआ है तो कम्यूटेटिविटी हम लोग कर लेंगे यहाँ पे। तो हम यहाँ पे देखो माइनस टू बाई थ्री लिखे और इंटू में थ्री बाई फाइव लिखा मैंने, ठीक है। तो ये वाले को तो मैंने एज इट इज उतार लिया। अब फिर इसको हम बाद में माइनस ना कर कर करके इस फाइव बाई टू से पहले ले आते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, माइनस थ्री बाई फाइव और इंटू में वन बाई सिक्स कर लेते हैं और ये फाइव बाई टू को बेटा लास्ट में भेज देते हैं। और ऐसा हम क्यों कर पाए, ऐसा बिल्कुल नहीं कर पाते, लेकिन हम लोगों ने एक रूल पढ़ा हुआ है कम्यूटेटिविटी, ठीक है। और इसी कम्यूटेटिविटी के वजह से, कम्यूटेटिविटी, ठीक है, इसी कम्यूटेटिविटी के वजह से हमने ऑर्डर चेंज कर लिया। ये बाद में सब्ट्रैक्ट हो रहा था तो हमने इसको पहले कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कम्यूटेटिविटी से आपने ऑर्डर को चेंज कर लिया। अब उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं कि ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई है, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई है, थ्री बाई फाइव इसके साथ और इसके साथ दोनों के साथ डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है। तो हम यहाँ से थ्री बाई फाइव को कॉमन निकाल लेंगे। तो थ्री बाई फाइव को जैसे ही हमने कॉमन निकाला तो बेटा ये थ्री बाई फाइव हमने कॉमन निकाल लिया, तो इस वाले में क्या बचा, माइनस टू बाई थ्री बचा। चलो ठीक है, माइनस टू बाई थ्री लिख लो, माइनस के जगह माइनस लिख लो। थ्री बाई फाइव आपने निकाला है तो क्या बच गया बेटा, वन बाई सिक्स बच गया, ये लिख लो, और प्लस में फाइव बाई टू तो है ही, तो फाइव बाई टू लिख लो।
अब एग्जैक्टली इसको सॉल्व करो, देखो यहाँ पे थ्री बाई फाइव हो गया। अच्छा ये आपने काम कैसे किया, ये आप काम इसलिए किया कॉमन निकाल पाए बिकॉज ये थ्री बाई फाइव डिस्ट्रीब्यूट हो रखा था, तो आप यहाँ पे लिख देंगे डिस्ट्रीब्यूटिविटी, तभी तो वो समझ पाएगा कि आपने कौन सा यहाँ पे प्रॉपर्टी को यूज किया है। चलो बेटा देखो यहाँ पे थ्री बाई फाइव हो गया। अब यहाँ पे थ्री और सिक्स का एलसीएम जब तुम लोगे तो बेटा सिक्स होगा, थ्री टू जा यानी टू टू जा फोर, यहाँ पे माइनस फोर हो जाएगा और यहाँ पे सिक्स वन जा यानी वन वन जा वन होगा और यहाँ पे फाइव बाई टू को बेटा ऐड कर देना है, ठीक है। चलो अब हम इधर आगे बढ़ते हैं, इधर आगे नहीं बढ़ते हैं, बस इसको थोड़ा सा हमने ऊपर कर लिया, नहीं चलो ठीक है हम साइड में ही लिख लेते हैं, कोई इशू नहीं। यहाँ पे हम क्या करते हैं कि थ्री बाई फाइव तो हमने लिखा ही बेटा, ठीक ना, उसके बाद माइनस फोर माइनस वन क्या हो जाएगा, तो इंटू में माइनस फाइव बाई सिक्स हो जाएगा। यहाँ पे देखो ये कोई साइन नहीं है तो मैंने इंटू दे दिया और उसके बाद माइनस फाइव बाई सिक्स कर दिया और प्लस में मैंने क्या किया बेटा फाइव बाई टू कर दिया, ये वाली चीजों को लिख दिया। अब ये देखो बेटा ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई है, तो अब हम यहाँ से इसको कैंसिल कर देंगे, थ्री टू जा और ये फाइव से फाइव कैंसिल हो गया और ये पॉजिटिव था ये निगेटिव था, तो फाइनल आंसर में बेटा क्या आने वाला है, तो माइनस आने वाला है और माइनस वन बाई टू हो जाएगा, exactly minus one by two हो जाएगा और ये क्या होगा फाइव बाई टू होगा। अब यहाँ पे तुम्हारा एलसीएम टू हो जाएगा और ऊपर में क्या होगा माइनस वन और प्लस में फाइव, तो माइनस वन प्लस फाइव कितना होने वाला है, तो फोर बाई टू होने वाला है। और बेटा जब तुम टू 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 से ये कैंसिल करोगे तो एग्जैक्टली जो तुम्हारा आंसर आएगा वो कितना आएगा, टू आएगा। तो ये हुआ बाय यूजिंग प्रॉपर्टी। अब तुम कहोगे सर ये तो बड़ा लंबा जा रहा है, तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन में बोला प्रॉपर्टी यूज करने के लिए, तो लंबा तो जाएगा ही। तो चलो ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया। अब हम लोग चलते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पे। सेकंड नंबर क्वेश्चन कुछ यूं दे रखा है, तो अब इसमें भी हम लोग ध्यान देंगे, यूजिंग प्रॉपर्टी ही करना है। तो हम लोग क्या करेंगे कि देखो एक जगह यहाँ पे सर्च करो कि कौन से कॉमन दिख रहे हैं, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई है एंड ये भी आपस में मल्टीप्लाई है और ये भी आपस में मल्टीप्लाई है। यहाँ पे ये जो है ना बेटा तीन तीन आपस में मल्टीप्लाई, लेकिन देखोगे टू बाई फाइव यहाँ है और टू बाई फाइव यहाँ है। इसका मतलब क्या है कि इस वाले और इस वाले को एक साथ हम लोग ऑर्डर चेंज करके इकट्ठा कर लेंगे, देन वो कैसे होने वाला है, तो ऐसे होने वाला है। देख लो यहाँ पे हम two by five into minus three by seven तो लिखेंगे ही, ये पहला वाला हमने लिख लिया। अब हम क्या करने वाले हैं, इसको लिखने वाले हैं, तो प्लस में one by fourteen into two by five लिखना है। ये प्लस छोड़ मत देना बेटा, इसको लिखना। अच्छा ये बाद में आखिरी में इसको हम लिख लेते हैं माइनस में वन बाई सिक्स इंटू में थ्री बाई टू। एग्जैक्टली यहाँ पे देखो हमने ऐसा इसलिए ऑर्डर चेंज कर पाया बिकॉज हम एक रूल जानते हैं और वो प्रॉपर्टी है कौन सा, तो कॉम्यूटेटिविटी, कॉम्यूटेटिविटी।
Exactly exactly. अब यहाँ पे हमें क्या करना है ना कि अब दोनों में कॉमन क्या है बेटा, टू बाई फाइव। यहाँ देखो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई है, आपस में मल्टीप्लाई है, टू बाई फाइव इसके साथ डिस्ट्रीब्यूट है, इसके साथ भी डिस्ट्रीब्यूट है, तो जब डिस्ट्रीब्यूट है तो देन उसे हमें क्या करना पड़ेगा, कॉमन निकाल लेना पड़ेगा। तो टू बाई फाइव जैसे ही तुम कॉमन निकाले तो एग्जैक्टली इसमें क्या बचेगा, तो माइनस थ्री बाई सेवन बचेगा, प्लस है तो प्लस दे देना, और टू बाई फाइव तो निकाल लिए तो क्या बचेगा, वन बाई फोर्टीन बचेगा, और माइनस में जो है उसको आप लिख लो बेटा, यहाँ से सॉल्व भी कर सकते हो, यहाँ से तुम इसको सॉल्व भी कर सकते हो, जैसे कि थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया तो माइनस वन बाई फोर हो जाएगा, तो एग्जैक्टली यहाँ पे माइनस वन बाई फोर लिख लो, ज्यादा टेंशन नहीं होगा। अच्छा ये बात आपने इसलिए कर पाया बिकॉज डिस्ट्रीब्यूटिविटी, तो यहाँ पे हम लिख देंगे डिस्ट्रीब्यूटिविटी, ठीक है, या तुम ये इतना भी लिख सकते हो डिस्ट्रीब्यूटिविटी, तुम ऐसे लिख सकते हो using distributivity, by using distributive, आपको जैसे लिखना है वैसे लिख लो, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे हम इसको फटाफट से सॉल्व कर लेते हैं। अब तो तुम्हारे लिए बहुत आसान हो गया, सेवन फोर्टीन का एलसीएम फोर्टीन होगा, यहाँ पे सेवन टू ज़ा यानी कि थ्री टू ज़ा माइनस सिक्स और प्लस में फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन तो वन होने वाला है, और minus one by four. Exactly यहाँ पे आप टू बाई फाइव में अब क्या मल्टीप्लाई करें, माइनस सिक्स और प्लस वन कितना होने वाला है, minus five by minus five by fourteen होने वाला है, और माइनस में वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। अब चलो हम लोग यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम फाइव फोर्टीन और फोर का मुझे लेना है, तो एलसीएम में अच्छा सुनो, हम क्या करते हैं ना कि पहले इसको देखो एलसीएम नहीं ले सकते यहाँ पे, पहले ये दोनों मल्टीप्लाई में है, तो मल्टीप्लाई में है तो मुझे सॉल्व करना पड़ेगा। देखो ये टू से सेवन टाइम्स में हो गया और ये फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, तो फाइनल क्या बचा, फाइनल हमारे पास यहाँ तो कुछ नहीं बचा और यहाँ आपको माइनस वन बचा, तो minus one by seven, minus one by seven और माइनस वन बाई फोर हुआ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, सेवन और फोर का एलसीएम बेटा ट्वेंटी एट हो जाएगा, तो सेवन फोर ज़ा यानी वन फोर ज़ा माइनस फोर, फोर सेवन ज़ा यानी वन सेवन ज़ा माइनस सेवन यानी minus eleven by twenty eight, ये हो गया तुम्हारा आंसर। क्लियर हो गया। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहाँ तुमसे कह रहे हैं कि राइट एडिटिव इनवर्स, बेटा एडिटिव इनवर्स लिखना है सबका, एडिटिव इनवर्स मैंने बढ़ाया हुआ है, अगर तुम्हें पता है तो तुम फटाफट से लिख सकते हो। जैसे कि टू बाई एट हमें क्वेश्चन दे दिया है और हमें इसको क्या लिखना है, एडिटिव इनवर्स लिखना है, तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे लिखेंगे एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स, और एडिटिव इनवर्स इसका कितना हो जाएगा, यानी कि प्लस है पॉजिटिव का निगेटिव हो जाता है, निगेटिव का पॉजिटिव हो जाता है, तो यहाँ पे तुम ये कह सकते हो कि माइनस टू बाई एट हो जाएगा, बस हो गया। सेकेंड नंबर सॉल्व करो, सेकेंड नंबर तुम सॉल्व करो, सेकेंड नंबर क्या होगा, माइनस फाइव बाई नाइन, तो अब माइनस फाइव बाई नाइन का बेटा क्या हो जाएगा, तो इसका अगर तुम एडिटिव इनवर्स निकालते हो तो इसका एडिटिव इनवर्स देख लो क्या होगा, निगेटिव है तो ऑब्वियस सी बात है बेटा पॉजिटिव हो जाएगा, फाइव बाई नाइन हो जाएगा। चलो थर्ड नंबर हम ले लेते हैं क्वेश्चन। थर्ड नंबर में क्या बोल रहा है, minus six by minus five. तो माइनस सिक्स बाई फाइव को बेटा हम लोग सिक्स बाई फाइव लिख सकते हैं, और ये सिक्स बाई फाइव कैसे लिख सकते हैं तो एग्जैक्टली इन, इन चीजों को समझो। यहाँ से माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तब भी तुम्हें दिख रहा है कि सिक्स बाई फाइव हो जाएगा। अच्छा सुनो, हम क्या, क्या करते हैं ना कि आपको minus six by minus five में ऊपर नीचे माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा बेटा सिक्स और नीचे फाइव। अब इस सिक्स बाई फाइव का तुम्हें क्या निकालना है, तो एडिटिव इनवर्स निकालना है। तो इसका एडिटिव इनवर्स तुमको पता है कि अभी ये तुम्हारा पॉजिटिव है तो आंसर में निगेटिव आ जाएगा। ठीक है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन ले लेते हैं। फोर्थ नंबर में कह रहा है कि टू बाई माइनस नाइन। अब बेटा two by minus nine denominator negative नहीं होना चाहिए, तो टू बाई माइनस नाइन को बेटा आपको डिनोमिनेटर पॉजिटिव बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टू बाई माइनस नाइन में माइनस वन से ऊपर भी मल्टीप्लाई कर दो एंड माइनस वन में नीचे से मल्टीप्लाई कर दो, तो देन क्या हो जाएगा, ऊपर में माइनस टू होगा और नीचे में नाइन हो जाएगा। अब माइनस टू बाई नाइन का एडिटिव इनवर्स निकालना है तो इसका एडिटिव इनवर्स बहुत आसान, बस निगेटिव है तो देन तुम्हें क्या कर देना, पॉजिटिव कर देना है, तो इसका आंसर हो जाएगा टू बाई नाइन। उसी तरीके से आप क्या कर लेना, फाइव नंबर यहाँ पे देख लो, फाइव नंबर है तो आप नाइनटीन बाई माइनस सिक्स है तो इसका जो एडिटिव इनवर्स हो जाएगा बेटा कितना हो जाएगा, तो नाइनटीन बाई सिक्स हो जाएगा। एग्जैक्टली निगेटिव है ना, तो निगेटिव का आंसर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो आपने फटाफट से सारे के सारे एडिटिव इनवर्स को देख लिया, यहाँ पे क्लियर हो गया। अब एडिटिव इनवर्स एक्चुअली में होता क्या है, कैसे करके निकालते हैं, वो सारी चीजें तुम लेक्चर में जा कैसे निकालते हैं वो तो देख लिए, एक्चुअल मीनिंग क्या है उसके लिए आपको लेक्चर देखना पड़ेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखो बेटा कह रहा है verify minus negative of minus x, ये देखो इसका मतलब ये हुआ negative of minus x positive x आ जाएगा, ये तुम्हें बताना है। तो अब यहाँ पे देखो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमें फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है x is equals to eleven by fifteen और हमें प्रूफ क्या करना है, negative of minus x is equals to x. हम क्या करते हैं, एल एच एस पहले ले लेते हैं। एल एच एस क्या है, निगेटिव ऑफ माइनस एक्स। चलो सॉल्व करो, माइनस के जगह माइनस रखो, ब्रैकेट के जगह ब्रैकेट, माइनस के जगह माइनस, एक्स के जगह क्या रखने वाले हो, इलेवन बाई फिफ्टीन रखने वाले हो बेटा। अब आपको तुम्हें पता है कि यहाँ पे जब इसको सॉल्व करोगे देन हमें क्या है ना कि इसका निगेटिव निकालना है। इसका क्या निकालना है बेटा, हमें यहाँ पे निगेटिव निकालना है। तो हमें पता है कि निगेटिव का निगेटिव पॉजिटिव हो जाता है, तो हम यहाँ पे फाइनली जो लिखने वाले हैं वो लिखने वाले हैं इलेवन बाई फिफ्टीन। और निगेटिव का निगेटिव निकाला, इसका मतलब क्या निकाला मैंने, एडिटिव इनवर्स निकाल दिया। बेटा एडिटिव इनवर्स का ही तो दूसरा नाम निगेटिव होता है, तो हमें एडिटिव इनवर्स निकालना है किसका, माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन का, देन इलेवन बाई फिफ्टीन हो जाएगा। अच्छा देखो तो ये इलेवन बाई फिफ्टीन किसके इक्वल है बेटा, इलेवन बाई फिफ्टीन एक्स के इक्वल है, तो ये एक्स है, तो यहाँ तो एक्स आर एच एस में है, तो हम देन कह देंगे आर एच एस प्रूफ्ड हो गया, बस कहानी खत्म। अच्छा चलो सेकंड नंबर क्वेश्चन ले लेते हैं, सेकंड नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। वो क्वेश्चन मेरा है x is equals to minus thirteen by seventeen. अब हमें यहाँ पे क्या करना है कि negative of minus x is equals to x हमें प्रूफ करके दिखाना है। तो एल एच एस हमने ले लिया, एल एच एस के लिए क्या ले लिया, निगेटिव ऑफ माइनस एक्स। तो देखो माइनस के जगह माइनस रखो, ब्रैकेट के जगह ब्रैकेट रखो, माइनस के जगह माइनस रखो, एक्स के जगह क्या रखने वाले हो, तो माइनस थर्टीन बाई सेवेंटीन रखने वाले हो, ठीक है। ये इस तरीके से हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा बेटा, इस तरीके से आपका बन जाएगा। देन अब क्या करने वाले हो कि अब यहाँ पे एक बात देखना, आपको क्या करना है कि इसका निगेटिव निकालना है। तो निगेटिव निकालना है तो ये थर्टीन बाई सेवन क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये तो माइनस माइनस रहेगा, और निगेटिव किसका निकालना है, माइनस थर्टीन बाई सेवेंटीन का, तो आंसर में आएगा थर्टीन बाई सेवेंटीन। तो एग्जैक्टली देखो तो माइनस थर्टीन बाई सेवेंटीन किसके इक्वल है, एक्स के इक्वल है, तो बस एक्स तो हमारा आर एच एस में है, तो ये आर एच एस के इक्वल आ गया, हो गया प्रूव्ड, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन हमारा हो गया क्लियर। अब हम चलते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे, और इस फोर्थ नंबर क्वेश्चन को थोड़ा सा ग्रीन कलर से बना लेते हैं। अब यहाँ पे क्या है ना कि हमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है, तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी निकालना उतना ही आसान है जितना एडिटिव इनवर्स निकालना था। जैसे कि माइनस थर्टीन का हमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स चाहिए, देन माइनस थर्टीन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो लिखना पड़ेगा multiplicative inverse of, multiplicative inverse, इसका क्या होगा बेटा, जो होगा उसको लिख दो। माइनस थर्टीन है ना, तो हमने कहा था मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को, अच्छा देखो माइनस थर्टीन को हम लोग माइनस थर्टीन बाई वन लिख सकते हैं, तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर हो जाता है, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर हो जाता है, इसका मतलब क्या हो जाएगा बेटा, वन बाई माइनस थर्टीन हो जाएगा, लेकिन निगेटिव नीचे नहीं होता। देन हम लोग यहाँ पे क्या बोलेंगे बेटा, माइनस वन, वन बाई, यहाँ पे माइनस वन लिखेंगे ऊपर, ठीक है, तो माइनस वन बाई थर्टीन, ये आप निगेटिव को ऊपर कर दो, तो फाइनल आंसर क्या हो गया, माइनस वन बाई थर्टीन। अच्छा चलो सेकंड नंबर क्वेश्चन लेते हैं। सेकंड नंबर को आप इतना लिख लेना, ठीक है, मैं इन शॉर्ट बता देता हूँ।
माइनस थर्टीन बाई नाइनटीन का बेटा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, इट मीन्स कि रेसिप्रोकल लिखना है। इसी का एक और नाम क्या होता है, रेसिप्रोकल होता है, जो तुम्हें ध्यान में रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इसका मुझे रेसिप्रोकल निकालना है, तो 19 न्यूमरेटर ऊपर जाएगा और माइनस थर्टीन नीचे आएगा, तो बेटा माइनस को ऊपर लिखते हैं तो माइनस नाइनटीन बाई थर्टीन हो जाएगा, एग्जैक्टली ये आंसर होगा। थर्ड नंबर का देख लो, थर्ड में क्या है, वन बाई फाइव, तो वन बाई फाइव का एग्जैक्टली फाइव हो जाएगा, फाइव बाई वन होगा, दैट मीन्स फाइव हो गया। चलो फोर्थ नंबर क्वेश्चन लेते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में है माइनस फाइव बाई एट और इंटू में माइनस थ्री बाई सेवन। बेटा सॉल्व करो तो इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पॉजिटिव आएगा, और कोई कटने वाला भी है, कटने वाला तो कुछ नहीं दिख रहा है, ना थ्री से एट कटेगा, ना सेवन कटेगा, ना फाइव से कट, सेवन एट कटेगा, तो एग्जैक्टली ऊपर कितना हो जाएगा बेटा फिफ्टीन, अब बाई नीचे कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, और इसका हमें निकालना है रेसिप्रोकल मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। इसका मतलब ये हो गया कि आप न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में बदल दो, तो ये हो गया फिफ्टी सिक्स बाई फिफ्टीन एग्जैक्टली। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो और देखो fifth number question. Fifth number में बोल रहा है कि माइनस वन इंटू में माइनस टू बाई फाइव। बेटा पहले सॉल्व कर लेंगे, माइनस माइनस प्लस में आंसर आएगा और वन से मल्टीप्लाई करने पे बेटा उतना ही टू बाई फाइव ही रह जाएगा, और इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइव बाई टू होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखो, सिक्स नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि माइनस वन का हमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है बेटा, तो माइनस वन ही होगा। कैसे होगा देखो यहाँ पे माइनस वन को बेटा माइनस वन बाई वन लिख सकते हैं, तो इसका multiplicative inverse one by minus one निकालोगे, माइनस वन तो नीचे रहता नहीं, तो माइनस वन ऊपर कर दो, एग्जैक्टली वन का नीचे डिनोमिनेटर में वन का कोई मतलब नहीं बनता, तो फाइनल माइनस वन कह देंगे। इट मीन्स के माइनस वन का रेसिप्रोकल क्या हो गया, माइनस वन हो गया, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी जिसको कहते हैं। चलते हैं Next Lecture पे। ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है और फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में कह क्या रहा है, फर्स्ट वाला क्वेश्चन देख लो बेटा, इसमें ये कह रहा है, अब रेड कलर से लिख लेते हैं, name the property under multiplication used in each of following. देखो सब में मल्टीप्लाई हो रहा है, हो रहा है ना बेटा, सब में मल्टीप्लाई, लेकिन कौन सा प्रॉपर्टी से वो मल्टीप्लीकेशन हो रहा है इसको हमें बताना है, प्रॉपर्टी बताना है। तो देखो फर्स्ट नंबर में क्या है, पहला वाला नंबर क्वेश्चन देखो बेटा कि वन से मल्टीप्लाई हुआ माइनस फोर बाई फाइव में, और यहाँ वन में minus four by five multiply हुआ, तो कितना आएगा finally minus four by five ही आएगा ना। तो ये मैंने आपको लेक्चर में बताया था कि असल में वन से मल्टीप्लाई होना कोई भी आइडेंटिटी को लूज नहीं करता है, इसका मतलब वन को हम लोग कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। तो यहाँ पे जो प्रॉपर्टी यूज हो रहा है वो कौन सा यूज हो रहा है प्रॉपर्टी, तो आप कहेंगे one is multiplicative identity, multiplicative आइडेंटिटी। जो बच्चा लेक्चर को बहुत अच्छे से देखा होगा उसको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाला। सेकेंड नंबर में देखो बेटा थर्टीन बाई सेवनटीन जो है ना माइनस में, यहाँ पे बाद में चला गया और माइनस टू बाई सेवन पहले आ गया, यानी कि ऑर्डर रिवर्स हो रहा है। और ऑर्डर रिवर्स होने का हमने आपको बताया था A plus B equals to B plus A, commutative law कहते हैं इसको। तो जैसे ही कॉम्यूटेटिव लॉ कहेंगे तो सेकेंड नंबर में लिख देंगे कॉम्यूटेटिविटी, कॉम्यूटेटिविटी एग्जैक्टली। अच्छा थर्ड नंबर में देखना बेटा, थर्ड नंबर में क्या बोल रहा है कि माइनस नाइनटीन बाई ट्वेंटी नाइन में क्या मल्टीप्लाई करूं कि फाइनल वन आ जाए। यस, तो ट्वेंटीन बाई माइनस नाइनटीन को सल मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो एग्जैक्टली ये क्या है बेटा, तो ये इसका मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, क्योंकि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स से ही मल्टीप्लाई करते हैं देन वन आता है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ठीक है। तो यहाँ पे चलो लिखते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ठीक है। अब इसमें इस वाले एक्सरसाइज में फिफ्थ नंबर तक मैंने कवर करा दिया, और भी इसमें कई सारे क्वेश्चंस हैं उसको हम Next Lecture में करेंगे, क्योंकि ये वीडियो तुम्हारी बहुत बड़ी हो जाएगी, लंबी हो जाएगी। चलो, तो अगर तुम हमारे नए स्टूडेंट हो देन सब्सक्राइब कर दो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना बेटा, लाइक करो और कोई भी प्रॉब्लम्स हो उसे हमें कमेंट सेक्शन में छोड़ो, मैं तुम्हें कमेंट्स देख कर करके तुम्हारे प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। चलो, और अब हम लोग मिलते हैं Next Lecture में आगे के Solution के साथ। आज की कहानी यहीं तक रखते हैं। Okay bye, good night.